कोलकाता में एक ऐसा मामला सामने आया है, जिसने सबके रोंगटे खड़े कर दिए हैं। बताया जा रहा है कि सियालदह के नारकेलडांगा में एक महिला अपनी बहन के साथ मिलकर पति को काफी बुरी तरह प्रताड़ित करती थी। इतना ही नहीं, दोनों मिलकर बंदूक की नोक पर उसके दोनों कान तक काट दिए। फिलहाल पुलिस ने दोनों आरोपी महिला को गिरफ्तार कर लिया है। जानकारी के मुताबिक नारकेलडांगा के कसाई बस्ती निवासी मुमताज बीबी ने करीब दो साल पहले अपने से 20 साल छोटे लड़के तनवीर अहमद से निकाह किया था। शादी के बाद तनवीर अहमद मुमताज बीवी के यहाँ रहने लगा। शादी के कुछ दिन बाद ही मुमताज बीबी ने तनवीर पर हुकूमत चलानी शुरू कर दी। तनवीर को किसी भी काम के लिए मुमताज से इजाजत लेनी पड़ती थी। धीरे धीरे मुमताज का तनवीर पर अत्याचार बढ़ने लगा। बेटे पर अत्याचार की खबर पाकर उसके परिजनों ने रुपए लेकर मुमताज से अपने बेटे को आजाद करने को कहा था। सहमति बनने पर तनवीर के परिजनों ने अपना एक मकान बेचकर करीब तीन लाख की रकम भी मुमताज को दे दी थी। लेकिन इसके बाद भी मुमताज अपने वादे से मुकर गई। पत्नी के अत्याचार को झेलने की क्षमता खत्म हो जाने पर 17 जुलाई को तनवीर चकमा देकर मलिकपुर भाग गया था। इसकी भनक लगने पर मुमताज अपनी बहन मरियम के साथ मलिकपुर पहुंच गई और तनवीर को जबरन उठा लाई। इसके बाद दोनों ने मिलकर तनवीर पर और जुल्म करना शुरू कर दिया। इतना ही नहीं, गुस्साई मुमताज ने बंदूक की नोक पर धारदार हथियार से तनवीर के दोनों कान काट दिए थे। इसके बाद उसे मरा समझकर कमरे में बंद कर दोनों वहां से चले गए। लेकिन किसी तरह तनवीर वहां से भागने में कामयाब हो गया और घटना की सूचना परिजनों को दी। परिजनों ने उसे अस्पताल में भर्ती करवाया, जहां उसकी हालत स्थिर है। वहीं दोनों बहनों के खिलाफ थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई गई। वहीं शिकायत दर्ज होने के बाद पुलिस ने दोनों आरोपी महिला को गिरफ्तार कर लिया है, जिनसे पूछताछ की जा रही है।